नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका ओशन उस नवीन और आप सभी का आज की वीडियो में दिल से स्वागत करता हूं। आज की वीडियो खास है, the reason being आज बताने वाला हूं कि जब आप अपने passport की stamping के लिए जब PGWP अप्लाई कर दिया है, passport रिक्वेस्ट आ चुकी है आपके पास, तो उसके बाद आपको क्या करना है। तो पहले दो एनवलप लेने हैं, स्टैंडर्ड साइज और लेटर साइज एनवलप लेने हैं आपने। ये दो आपने मतलब एक बड़ा एक छोटा आपको आ जाओगे ऑटोमेटिक उन्हें पता होता है कि हाँ जी आपको passport के लिए चाहिए, तो ऑटोमेटिक आपको निकाल के दे देंगे आपको दो। When you are in Ontario तो रीजनल वन प्रीपेड, रीजनल लिखा हुआ है देखो यहाँ पर, ये रीजनल, मैं ऑन्टेरियो में रहता हूँ तो रीजनल रीजनल। अगर आप ऑन्टेरियो के बाहर हैं तो शायद आपको दूसरा लेना पड़ेगा, but being in Ontario regional one prepaid ले लिया है मैंने। इन दो एनवलप को लीजिए, एन एनवलप के अंदर आपने तीन चीज़ डालनी होती है बड़े वाले एनवलप के अंदर। एक तो छोटा वाला एनवलप जाता है, दूसरा जो आपको passport रिक्वेस्ट लेटर जो आया उसका प्रिंट मार दीजिए वो जाएगा, तीसरा आपका passport जाएगा। बस बेमतलब कि मैंने इतनी सारी वीडियो देखी, सबने घुमा फिरा के अपने वीडियो को लेंथ लंबा करने के लिए बकवास की बातें की हुई हैं। अब मेन मेन चीज़ बताओ क्या करना है। जो यहाँ पर जो बड़े वाला एनवलप है, बिग लेटर साइज जो आपका एनवलप है, देखो उस पर क्या करेंगे तो आपको यहाँ पर जा पे ना, यहाँ पर जो टू लिखा हुआ है एड्रेस, कोई आप Canada पोस्ट से भर रहे हैं तो ऑलरेडी आपको लिंक दिया हुआ है, दो एड्रेस बताएगा वो आपको। एक जब आप Canada पोस्ट से पोस्ट करते हैं, फिर दूसरा कोई courier service लेते हैं। मैंने Canada पोस्ट यूज़ किया है तो Canada पोस्ट वाला एड्रेस मैं यहाँ पर डाल दूंगा टू पे, ठीक है। That's all from my side. यहाँ पर लिखना है, यहाँ पर ये लिख दो वो लिख दो, कुछ बकवास की ज़रूरत नहीं है। पढ़े लिखे बंदे हो, हवाबाजी करने की ज़रूरत नहीं है। लोगों ने यहाँ यहाँ आगे पीछे कुछ भी लिख रखा वो सब करने की ज़रूरत नहीं है। टू पे अपना जो Canada पोस्ट का लिखा, जो एड्रेस दिया हुआ है ऑफिशियली ओटवा वाला, वो एड्रेस यहाँ पर डालिएगा। That's all. इसके अंदर जब आप ये डालेंगे, आपका जो वापस passport डाल के स्टैम्प करके जो आपको वापस भेजने वाला ये है वो छोटा वाला एनवलप, तो इसके अंदर जो एड्रेस डालना है, फॉर एग्जांपल दो दिन बाद चार दिन बाद आपको लगता है कि आप कहीं शिफ्ट होने वाले हैं, तो यहाँ पर टू पे आप अपना जो नया एड्रेस है वो भी डाल सकते हैं बिना किसी समस्या के, बिना किसी प्रॉब्लम के। तो ऑटोमेटिकली ये आपको अपने यहाँ पे आपके न्यू एड्रेस पे रिसीव हो जाएगा। टेंशन लेने वाली बात नहीं है मेरी जान, बिल्कुल भी समस्या ना रखें कि क्या होगा क्या नहीं होगा। बिल्कुल यहाँ पर अपना नया एड्रेस मैं भी खुद चेंज करने वाला हूँ, अपनी नई जगह जाने वाला हूँ, तो मैं अपना नया एड्रेस डालूंगा यहाँ पर। टू में ऑटोमेटिक भर के दे दूंगा अपना नया एड्रेस। बाकी इस बड़े वाले एनवलप में छोटा वाला एनवलप जाएगा, मेरा passport जाएगा और मेरा passport रिक्वेस्ट लेटर जाएगा। बस इसको करने के बाद सबमिट करके जहाँ से आपने ख़रीदा है वहाँ पे या कहीं भी किसी भी Canada पोस्ट पे जाकर सबमिट कर दीजिए, आपका काम हो जाएगा। आशा करता हूँ इतनी आसानी से आपको समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, टेंशन मत लीजिए, ज़्यादा हवा की ज़रूरत नहीं है, एंजॉय कीजिए मेरी जान।
भाई, मेरे भाइयों, दो काम ज़रूर कर लेना जब भी आप अपना फॉर्म भर रहे हो कि दोनों एनवेलप के ट्रैकिंग नंबर की फ़ोटो खींच के रख लेना या फिर कहीं लिख के रख लेना। उसके अलावा जब आप सबमिट करते हो तो इस तरीके से आपको प्रिंटेड रिसीट मिल जाती है जिसमें आपको ऑलरेडी ट्रैकिंग नंबर होता है। लेकिन ये ट्रैकिंग नंबर सिर्फ बड़े वाले एनवेलप का है, स्टैंडर्ड साइज़ का। जो आपका स्मॉल एनवेलप होता है ना, जिसमें आपका passport वापस आने वाला है, उसका आपको ट्रैकिंग नंबर कुछ नहीं होता, इसलिए आप पहले ही लेकर रख लेंगे, फ़ोटो खींच के रख लेंगे। जब वहाँ से वो सबमिट करते हैं तो उससे आप ट्रैक कर सकते हैं। उसके अलावा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसे मुझे रिसीव होगा I let you know. Hopefully आशा करता हूँ सबसे कम टाइम में सारी की सारी इन्फॉर्मेशन देने में मैं समर्थ रहा हूँ। सो टेक केयर मेरी जान। जय हिंद, जय भारत, राम राम जी।